दोस्तों, बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी के द्वारा ट्वीट करके कुछ जानकारी दी गई है। अगर आपने बिहार शिक्षक भर्ती की परीक्षा दी थी तो ये जानकारी आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को शुरुआत से अंत तक देखिएगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे TRE result are now likely by mid October. News में अभी तक ये खबर ही चल रही थी कि ये आपका रिजल्ट जो है वो सितंबर में ही आ जाएगा, 30 सितंबर तक, लेकिन अब ये कह रहे हैं कि इसका रिजल्ट जो है वो अक्टूबर में आएगा। मिड अक्टूबर का मतलब ये है 10 से 15 तारीख के आसपास इसका रिजल्ट आएगा। क्योंकि ऐसा किया गया है उसका कारण है सीटेट का रिजल्ट, ठीक है, pending result of CTET ETC several instances of mistakes committed by candidates in their OMR like wrong roll number, wrong series, wrong subject combination and also due to wrong submission of certifications. यानी कई लोगों की ये शिकायत थी कि उन्होंने अपना जो है सीरीज़ नहीं भरा है या गलत सीरीज़ भर दिया है या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन गलत भर दिया है। ओएमआर में जो मिस्टेक्स हैं उनको लेकर के ये अच्छे तरीके से जांच पड़ताल करेंगे, किसी भी कैंडिडेट का रिजल्ट रोका नहीं जाएगा, ऐसा इनका कहना है। अगर ओएमआर में कुछ मिस्टेक की है तो उसको लेकर के भी ये लोग सही करेंगे, कैंडिडेट की तरफ से मतलब जो गलती है उसको भी ये सुधारने का प्रयास करेंगे, किसी का रिजल्ट किसी का अहित ना होने पाए। तो ये ट्वीट है यहाँ पर टीआरई रिजल्ट के बारे में जो अक्टूबर मिड अक्टूबर में कहने की बात आने की बात कही जा रही है सीटेट रिजल्ट और ओएमआर को लेकर के। इसके अलावा दूसरा ट्वीट है टीआरई नाइन्थ टू ट्वेल्थ को ये कहा जा रहा है कि जो 9 से 12 तक का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था वो ओवर यानी कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो है डॉक्यूमेंट का मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो रिपोर्ट है उसकी ये समीक्षा करेंगे, रिव्यू करेंगे। आगे कहा जा रहा है TRE PRT candidates will be provided an opportunity to rectify their document on online before DV. इनका ये कहना है कि जो टीआरई के कैंडिडेट हैं पीआरटी के, उनको ये कहा जा रहा है कि अपने दस्तावेजों को ऑनलाइन सुधारने का अवसर प्रदान किया जाएगा। उन्हें अपने they should keep their documents ready and duly attested by any gazetted officers with their seal. यानी आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट हैं, जो भी आपने फॉर्म फिल करते समय लगाए थे, ओरिजिनल है तो ठीक है, और अगर नहीं है तो आप उनको राजपत्रित अधिकारी द्वारा उनको आप सत्यापित करा लीजिए। साथ ही साथ ये कह रहे हैं कि उनके सिग्नेचर और साइन दोनों ही होने चाहिए विद their seals. तो ये जानकारी है जो बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी के द्वारा दी गई। रिजल्ट थोड़ा सा लेट हो रहा है सीटेट की रिजल्ट की वजह से और ओएमआर की वजह से। इसके अलावा तब तक आपका जो भी अपीयरिंग वाला रिजल्ट है, अगर डीएलएड का है, पेंडिंग में है, वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।
तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। कट ऑफ को लेकर के एक वीडियो बना रखा है, आप लोग बार बार कमेंट करते हैं सर कट ऑफ बताइए, तो कट ऑफ को लेकर के जो वीडियो बनाया है वो यहाँ पर बन करके आ रहा होगा। इसके अलावा बीपीएससी के अंतर्गत जो चयनित शिक्षक होंगे एक से लेकर के बारह तक, एक से पाँच, छः से आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इनकी सैलरी कितनी रहेगी उसको लेकर के भी हमने वीडियो बनाया, यहीं पर बन करके आ रहा है, क्लिक करके देखें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ।